जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है Seibei Classes में। आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Social Science का मॉडल सेट तीन। मैंने इससे पहले साइंस का पूरा मॉडल सेट करवा दिया है। अगर वो वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से ज़रूर देख लेना। चलिए देखते हैं आज के वीडियो को। यहाँ पे जो प्रश्न दिया गया है ये भी आपके मॉडल सेट के ही है, बस मैंने इसे टाइपिंग कर दिया है ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते थे। फ्रांसीसी कहे जाते थे, शासक वर्ग कहे जाते थे, कोलोन कहे जाते थे या फिर व्यापारी कहे जाते थे। तो हिंद चीन में बसने वाले जो, जो फ्रांसीसी होते थे उसे कोलोन कहा जाता था। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ? 1919, 1920, 1922, 1930। तो रॉलेट एक्ट जो पारित हुआ था वो 1919 में हुआ था। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने अपनी नाइट की उपाधि त्याग दी? महात्मा गांधी ने, सुभाष चंद्र बोस, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर पंडित नेहरू। तो जालियांवाला बाग जब हत्याकांड हुआ था तो रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी न्या-, नाइट की उपाधि त्याग दी थी। नाइट की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर को अंग्रेजों ने दी थी। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। जर्मनी के एकीकरण में किसकी भूमिका महत्वपूर्ण थी? गैरीबाल्डी की, बिस्मार्क की, काउंट कावूर की या फिर मेजनी की। तो जर्मनी के एकीकरण में जो भूमिका महत्वपूर्ण थी वो बिस्मार्क की भूमिका महत्वपूर्ण थी। सही हो जाएगा ऑप्शन बी। आर्य समाज की स्थापना किसने की? स्वामी विवेकानंद ने, रामकृष्ण परमहंस या फिर स्वामी दयानंद सरस्वती या फिर राजा राम मोहन राय ने। तो आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ? उन्नीस सौ उनतीस लाहौर, 1931 कराची, 1933 कलकत्ता, उन्नीस सौ सैंतीस बेलगाम। तो पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस लाहौर अधिवेशन में पारित हुआ था। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। भारत में सूती वस्त्र की प्रथम मिल खोली गई मद्रास में, बम्बई में, कलकत्ता में या फिर सूरत में। तो भारत में सूती वस्त्र की प्रथम मिल जो खोली गई थी वो बम्बई में खोली गई थी। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, लाल हरदयाल या फिर धनश्याम घनश्याम दास बिड़ला। तो आठ का सही आंसर ऑप्शन बी लाला लाजपत राय थे अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष। हिंद चीन में अंतिम युद्ध की समाप्ति के समय अमेरिकी राष्ट्रपति कौन थे? Washington, Nixon, George Bush, Roosevelt. तो हिंद चीन क्षेत्र में अंतिम युद्ध की समाप्ति के समय निक्सन राष्ट्रपति थे। अगला क्वेश्चन है, विक्टर इमैनुअल ने किसे प्रधानमंत्री नियुक्त किया? मेजनी, मेटरनिक, कॉन्ट कावूर, स्टालिन। तो विक्टर इमैनुअल ने प्रधानमंत्री कॉन्ट कावूर को नियुक्त किया था। रक्त और लौह की नीति का अवलंबन किसने किया? Mussolini Mussolini, Victor Emmanuel, Garibaldi, Bismarck. तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी बिस्मार्क ने किया था। नई आर्थिक नीति कब लागू हुई? 1918, 1920, 1921, 1925। तो नई आर्थिक नीति 1921 में लागू हुआ था। ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
इंडियन स्टेट्यूरी कमीशन के अन्य नाम क्या हैं? Hunter commission, Simon commission, Sargent commission, Lee commission. तो तेरह का सही answer option B, Simon commission. Mahatma Gandhi ने किस समाचार पत्र का संपादन किया था? यंग इंडिया का किया था। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? कुरान, गीता, बाइबिल या फिर हदीस? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, बाइबिल। अशोक का अभिलेख किस लिपि में है? ब्राह्मी, फारसी, रोमन, इनमें से कोई नहीं। तो ब्राह्मी लिपि में अशोक का अभिलेख है। बंगाल विभाजन कब वापस लिया गया था? 1905, 1907, 1911, 1912। तो बंगाल विभाजन हुआ था 1905 में, लेकिन वापस लिया गया था 1911 में। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। रूस में दास प्रथा समाप्त किया गया 1961 में, 1965 में, 1970 में, उन्नीस सौ तिहत्तर, अठारह सौ तिहत्तर में, अठारह सौ इकसठ में, अठारह सौ पैंसठ में, अठारह सौ सत्तर में, अठारह सौ तिहत्तर में। तो रूस में दास प्रथा का जो अंत हुआ था उन्नीस अठारह सौ इकसठ में हुआ था। किस सम्मेलन में एक मई को मजदूर दिवस मनाने का निर्णय लिया गया? प्रथम अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, क्योटो सम्मेलन, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन। हो ची मिन्ह की सरकार थी दक्षिणी वियतनाम में, उत्तरी वियतनाम में, पूर्वी वियतनाम में, पश्चिमी वियतनाम में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, उत्तरी वियतनाम में थी हो ची मिन्ह की सरकार।
वार एंड पीस किसने लिखी? Karl Marx, Tolstoy, Bernard Shaw, Dostoevsky. तो 21 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, टॉलस्टॉय ने लिखी वार एंड पीस। सोवियत संघ का विघटन हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ नब्बे। तो सोवियत संघ का जो विघटन हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। बाईस का सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। पटना को अजीमाबाद नाम किसने दिया? अकबर, अजीमुस्सान, बाबर, हुमायूं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अजीमुस्सान ने दिया। पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की? बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य, अजातशत्रु, इनमें से कोई नहीं। तो 24 का सही आंसर है ऑप्शन सी, अजातशत्रु ने पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किस संस्था द्वारा की जाती है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, भारतीय रिजर्व बैंक, राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन, इनमें से कोई नहीं। तो 25 का सही आंसर है ऑप्शन ए, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। योजना आयोग का गठन कब हुआ? 15 मार्च 1950, 15 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन, 1 जनवरी 2005, 2015, 1 जनवरी 2001। 26 का सही आंसर है ऑप्शन ए, 15 मार्च 1950। उत्पादन के साधनों पर निजी स्वामित्व का निजी व्यक्तियों का स्वामित्व होता है। समाजवादी अर्थव्यवस्था में, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में, साम्यवादी अर्थव्यवस्था में, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में। गैस और बिजली उत्पादन किस क्षेत्र का अंग है? प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र, इनमें से कोई नहीं। गैस और बिजली का जो उत्पादन होता है वो द्वितीयक क्षेत्र में होता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? रुपया, टका, क्यात, युआ युआन। तो बांग्लादेश की जो मुद्रा है वो टका है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस का संबंध किस देश से है? भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश या फिर ईरान? तो प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस का संबंध बांग्लादेश से है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। प्राथमिक कृषि साख समिति कृषकों को किस प्रकार का ऋण प्रदान करती है? अल्पकालीन, दीर्घकालीन, मध्यकालीन या फिर इनमें से सभी। तो प्राथमिक कृषि साख समिति अल्पकालीन ऋण प्रदान करती है। जवाहर रोजगार योजना किस वर्ष प्रारंभ हुई? उन्नीस सौ बिरासी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ नवासी या फिर उन्नीस सौ नब्बे। बत्तीस का सही आंसर ऑप्शन सी उन्नीस सौ नवासी। मनरेगा में एक वर्ष में कितने दिन रोजगार देने की गारंटी दी जाती है? डेढ़ सौ दिन, एक सौ बीस दिन, एक सौ अस्सी दिन या फिर सौ दिन। तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी सौ दिन। उपभोक्ता संरक्षण के लिए कितने राज्य आयोग हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए पाँच सौ बेरासी। प्रो पी सी महालनोबिस की अध्यक्षता किस समिति का गठन किया गया? राष्ट्रीय आय समिति, कृषि समिति, विकास समिति या फिर कर समिति। तो पैंतीस का सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया प्रोफेसर पी सी महालनोबिस की अध्यक्षता में। उपभोग व्यय और बचत का योग कहलाता है तो आय कहलाता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा।
निम्न में से कौन आर्थिक क्रिया का चक्रीय प्रवाह है? उत्पादन, व्यय, आय या फिर इनमें से सभी। तो सैंतीस का सही आंसर ऑप्शन बी व्यय है, व्यय। भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगाया गया? अठारह सौ इकहत्तर, अठारह सौ अड़सठ, अठारह सौ पचास, अठारह उन्नीस सौ पैंतालीस। यहाँ पे उन्नीस सौ पचास है ऑप्शन सी। तो अड़तीस का सही आंसर है ऑप्शन बी अठारह सौ अड़सठ में भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया गया था। निम्न में कौन सहकारिता का मूलभूत तत्व नहीं है? अनिवार्य सदस्यता, जनतंत्रात्मक आधार, नैतिक तथा सामाजिक तत्व या फिर ऐच्छिक सदस्यता। तो उनचालीस का सही आंसर है ऑप्शन सी नैतिक तथा सामाजिक तत्व। इनमें से कौन गैर आर्थिक संरचना है? वित्त, ऊर्जा, स्वास्थ्य या फिर संचार। तो चालीस का सही आंसर है ऑप्शन सी स्वास्थ्य। अगला क्वेश्चन है, संविधान का चौहत्तरवां संशोधन संबंधित है पंचायती राज व्यवस्था से, नगरीय शासन व्यवस्था से, राज्य स्तरीय शासन व्यवस्था से या फिर राष्ट्र स्तरीय शासन व्यवस्था से। इसका आंसर जिसको पता है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। अगर नहीं पता है तो इसका नेक्स्ट वीडियो जो होगा यही सेट का अगला इकतालीसवां क्वेश्चन से मैं अस्सी तक कराऊंगा, तो उसमें मैं बता दूंगा।